पॉलो नीज तमर करता हूं कि यह मौका है इस औसर पर यह मेसेज जरूर शेयर करना चाहिए सिर्फ मैंने नहीं हम सभी मैंसेज जैसे के आहिंसा समानता मैं कहूंगा स्वच भारत स्वस्थ भारत इन सारी चीजों पर उनका फोकुस था इन्वायर्मेंट पर बहुत ज्यादा फोकुस था क्ले बनपती के समय सेलिब्रेट कर रहे थे तो मैं गाड़ी चला रहा था समंदर के पास से चला रहा था गाड़ी तो बहुत सारी चीजे मुझे दिखाई दी जो समंदर ने वापस लाके के नारे पर छोड़ दी तो इनमें मैजॉरिटी वेस्ट प्रोड़क्स जो थे वो प्ल सपोर्ट करता हूं और यह उमीद करता हूं कि आप भी सपोर्ट करेंगे देखी मुझे लगता है जब हम स्वच भारत के बारे में बात करते हैं तो नॉर्मली सबका ध्यान सिर्फ लैंड पे ही जाता है अगर आप देखोगे कि हम कब सेफ और सिक्योर्ट फील करते हैं हानि है वहां पे लैंड है पानी है यह तो एर स्पेस इंडियन एर फोर्स को में प्रोटेक्ट करती है लांग पे हमारी आर्मी वो करती है और पानी में नेवी यह जब तीन फैक्टर्स एकट ताहा के हमें प्रोटेक्ट करते हैं तब हम सेफ और सिक्यूर्ट फील करते हैं मगर हम सिर्फ लैंड क्लीन रखके क्लीन और हेल्दी फील नहीं कर पाएंगे मुझे लगता है कि भारत में लैंड पानी और उसकी एर सब कुछ क्लीन होना जरूरी है सिर्फ एक ही चीज नहीं सिर्फ लैंड नहीं तभी हम भारत को मिल्कर स्वच और स्वस्थ बना सकते हैं आज महात्मा गंदी का एक सोपचास वा बड्ड़ है अगर हम बड़ी बड़्डे गिपफ जीना चाहेंगे तो इससे बड़ी कोई बड़्डे गिफ उओ नहीं मांगेंगे बारत को स्वाच और स्वास्त बनाने के तो आवो मिलकर सब कोशीश करते हैं जैहें